आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। इस video में आप जानेंगे कि call recording को छोटा कैसे किया जाता है, हम अपने मोबाइल के call recording को बीच में से कहीं से भी कट कैसे कर सकते हैं, हम बीच में से किसी भी क्लिप को अलग कैसे कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस video के बारे में। तो video को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि हम अपने call recording को कहीं से भी कट कैसे कर सकते हैं। तो call recording को कहीं से भी कट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। आपको प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है audio cutter. Audio cutter search करने के बाद आपको इस वाले एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इस ऐप का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। यहाँ पर आपको cut a song and music है तो आपको cut a song and music पर क्लिक करना है और यहाँ से परमिशन को अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी call recording या ऑडियो होंगे यहाँ पर आपको सभी शो होने लगेंगे। तो आप जिस call recording या ऑडियो को कट करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए। तो हम ऊपर वाले पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपको इसे डोंट शो अगेन करके ओके कर देना है और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप जहाँ से भी इस ऑडियो को, इस call recording को कट करना चाहते हैं, पहले उसका स्टार्टर पॉइंट आप सेट कर लीजिए। यहाँ पर आपको प्ले का बटन है, आप प्ले करके देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि आपको अपना जो call recording है कहाँ से कट करना है। प्ले पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो call recording है यहाँ पर प्ले हो जाएगा। और आपको अपना स्टार्टर पॉइंट पहले सेट करना है। ऊपर आपको एक नीचे मिलेगा आपको एंड पॉइंट और यहाँ पर आपको स्टार्टर पॉइंट मिलेगा। तो आप पहले स्टार्टर पॉइंट आप सेट कर लीजिए कि कहाँ से कट करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर सेट कर देते हैं और प्ले करके देख लेते हैं।
जियो फोन प्लान्स के लिए चार दबाएं। अन्य स्मार्टफोन प्लान के लिए पाँच दबाएं।
और प्ले करने के बाद आपको जहाँ तक चाहिए call recording, आपको जो लास्ट पॉइंटर है आपका एंड पॉइंटर, उससे आपको वहाँ पर ऐसे करके ला देना है।
दूसरे प्लान्स के लिए
आप जहाँ से भी कट करना चाहते हैं पहले स्टार्टर पॉइंट सेट कर लीजिए और स्टार्टर पॉइंट सेट करने के बाद आपको एंड पॉइंट जो होता है उसे आप सेट कर लीजिए और सेट करने के बाद आपका यह बीच वाला जो है call recording cut हो जाएगा। प्ले करके आप देख सकते हैं।
इक्कीस ग्यारह अड़तीस।
तो ऑडियो को सेट करने के बाद आपको इसे कट करना है। तो कट करने के लिए यहाँ पर ऊपर आपको एक इमेज जैसा आइकन मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ से अपने फाइल नेम को भी चेंज कर सकते हैं ताकि आपको अपने फाइल मैनेजर में ढूंढने में आसानी हो। यहाँ पर आप जो भी नाम रखना चाहते हैं रख लीजिए।
और रखने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। इतना कर देने के बाद आपका वह call recording आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। आपने जिस call recording को कट किया था वह आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। तो इसे हम क्लोज करते हैं और हमने जो call recording को कट किया है आपको अपने फाइल मैनेजर में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से हम इसे मिनिमाइज करते हैं और अपने फाइल मैनेजर में आते हैं और फाइल मैनेजर में आने के बाद आपको अपने डिवाइस स्टोरेज में जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको फोल्डर मिल जाएगा एम पी थ्री कटर के नाम से आपको एक फोल्डर मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो कॉल को कट किया है यहाँ पर आपको वह जो आपने call recording को कट किया था यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने टी टी के नाम से सेव किया था, तो यहाँ पर वह call recording आ चुका है। तो इस तरह से आप अपने call recording को बीच में से कहीं से भी कट कर सकते हैं, उसे छोटा कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।